हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं विवेक फ्रॉम FinTaxpro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड टैक्सेशन की। एंड स्वागत है आपका आज के सेशन में। आशा करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं इस टोकन की और इसके अंदर जो certificate होता है उसकी, यानी आज हम बात करने वाले हैं DSC की, digital signature certificate. अब अगर आपने ध्यान से सुना हो तो मैंने यहाँ पे दो चीजें आपको बताई। एक तो बताया ये DSC का टोकन जो कि आपको दिख रहा है, एक मैंने आपको बताया DSC का certificate जो कि आपको दिख नहीं रहा और दिखेगा भी नहीं। नाउ जब बात करते हैं हम DSC की, digital signature certificate की, क्या होता है DSC? आज भी मेरे पास इतने सारे क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि अगर आपने मेरी ट्रेडमार्क वाली वीडियो देखी है जहां पर मैंने आपको सिखाया था किस तरीके से DSC आपको अपने आईपी इंडिया वेबसाइट पर रजिस्टर करने होते हैं, या फिर मैंने आपको जीएसटी में किस तरीके से DSC अटैच करने हैं, इनकम टैक्स में कैसे जीएसटी अटैच करने हैं, वो सारे सेशंस मैंने ऑलरेडी बना दिए हैं। लेकिन मेरे पास आज भी लोगों का कॉल आता है, सर हमारा वहां पर लिस्ट ही शो नहीं करा certificate की, और फिर वो बोलते हैं हमने अमेजॉन पर पता किया तो हमको इतने का मिल रहा था। तो पहली चीज, अमेजॉन कभी भी DSC इशू करता ही नहीं है। DSC होता क्या है वो समझते हैं सबसे पहले। What is this digital signature certificate? देखिए DSC जो होता है ये आपके इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म्स को साइन करने के काम आता है। जब को, आप कोई अपनी आईटीआर भरते हैं, कोई आप अपनी जीएसटी की रिटर्न भरते हैं, आप ट्रेडमार्क की एप्लीकेशन फाइल करते हैं, या कोई ई प्रोक्योरमेंट करते हैं, ई बिडिंग करते हैं गवर्नमेंट के पोर्टल्स पर, वहां पर रिक्वायर्ड होता है एक digital signature certificate. Now digital signature certificate आपको वहां पर मतलब आपको एक तरीके से डिजिटली साइन करना है। अब डिजिटली साइन का मतलब ये नहीं होता कि मैं, मेरे पास ये पेन है और मैंने वेबसाइट खोली, मैंने इसे साइन कर दिया। कंप्लीटली रॉन्ग। डिजिटली signature का मतलब ये नहीं होता कि मैं अपने इस पेन से मैं अगर अपनी स्क्रीन पर साइन कर दूंगा तो वो digital signature हो जाते हैं। digital signature बनने का एक पूरा प्रोसेस होता है और mca के अंदर जो है, roc के अंदर भी काफी ज्यादा यूज किया जाता है digital signature का। नो, digital signature certificate जो होते हैं वो सर्टिफाइंग अथॉरिटीज होती हैं। सर्टिफाइंग अथॉरिटीज खाली इशू कर सकती हैं digital signature certificate. लेकिन आपने देखा होगा मार्केट में काफी सारे लोग हैं जो कि आपको DSC देते हैं, लेकिन आप ध्यान से देखेंगे तो जो वो जो एजेंट्स होते हैं वो एक्चुअली में एजेंट्स होते हैं जो कि आपको DSC प्रोवाइड करते हैं। बाकी सर्टिफाइंग अथॉरिटी एक्चुअल में कौन-कौन सी है वो मैं आपको बता देता हूं। हमारे पास एक एनआईसी होती है, हमारी आईडीआरबीटी होती है, सेफ स्क्रिप्ट सीए सर्विस होती है, कोड सॉल्यूशन सीए, ये सीए चार्टर्ड अकाउंटेंट वाला नहीं है, ये सर्टिफाइंग अथॉरिटी वाला सीए है। emudhra जो कि आपने शायद सुना भी हो, सीडैक है, एनएसडीएल है, कैपिकॉम है, कैपिकॉन है, पेंटासाइन है और आईडी साइन है। ये हमारे सर्टिफाइंग अथॉरिटी हैं जो कि DSC इशू कर सकते हैं। Now DSC issue करने का एक प्रोसेस होता है, एक पूरा प्रोसेस होता है, उसके बाद में आपको ये DSC टोकन मिलता है। टोकन तो देखो आपको अमेज़न से मिल जाएगा। आप जो अमेज़न पे देखते हैं ना, जो अमेज़न पर मिलता है वो एक्चुअल में digital signature certificate नहीं होता, वो टोकन्स होते हैं खाली ना। ये टोकन क्या है? ये एक तरीके से पेन ड्राइव है, ये एक पेन ड्राइव है जिसके अंदर डेटा स्टोर किया जा सकता है। Digital signature certificate भी एक आपका सॉफ्ट signature है, यानी आपका सॉफ्ट तरीके से रहेगा, आप उसको देख और छू नहीं पाओगे, वो कहीं पर स्टोर होगा। तो वो स्टोर कहाँ पे होता है आपका digital signature certificate, जो कि सर्टिफाइंग अथॉरिटी इशू करती है, वो इस DSC के अंदर स्टोर होता है। और आपको जो अमेजन फ्लिपकार्ट पर मिलता है वो ये स्टोरेज डिवाइस मिलती है जिसके अंदर आप अपना DSC स्टोर कर सकते हैं। लेकिन उसका मतलब ये नहीं होता कि इसको आप अपने लगाएंगे सिस्टम में और किसी वेबसाइट पर जाकर के साइन कर देंगे। It doesn't means कि आप उसको उससे साइन कर पाएंगे जब तक आपके पास एक वैलिड digital signature certificate नहीं होता। Now question आता है किस तरीके से एक digital signature certificate आपको मिलेगा और क्या पूरा प्रोसेस होता है। देखिए यहाँ पर आप किसी एजेंट की हेल्प ले सकते हैं। यहाँ पर हम भी वैसे DSC इशू करते हैं, अगर आपको कोई हेल्प चाहिए तो नीचे मैंने डिटेल्स दी हुई है DSC की क्या रेट होते हैं, क्या फीस होते हैं। यहाँ पर भी एक कंफ्यूजन आती है, आप ऑनलाइन रेट देखेंगे तो नॉर्मल जो DSC होता है वो आपको 1500 से स्टार्ट हो जाता है। किसी वेबसाइट पर वो 1500 मिलेगा, किसी वेबसाइट पर 2000 का मिलेगा और उससे रेट फिर बढ़ते जाते हैं। नॉर्मल DSC, नॉर्मल DSC आपका जीएसटी, इनकम टैक्स, टीडीएस और आपकी नॉर्मल पीडीएफ पे जो आप साइन करते हैं वो वहां पर काम आ जाता है। लेकिन जब बात आती है ई प्रोक्योरमेंट की, जब बात आती है इंपोर्ट एक्सपोर्ट की, जब बात आती है डीजीएफटी के जो कोई डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो साइन करने होते हैं जब इलेक्ट्रॉनिकली, वहां पर आपको इनक्रिप्टेड वाला DSC चाहिए होता है। उसके रेट्स वैसे भी थोड़े से हाई होते हैं, कहीं पर आप वो 2000 या 2500 से स्टार्ट होते हैं। सो इस तरीके से DSC की रेंज चलती है। इसके अलावा डायरेक्टली आप अगर इनकी वेबसाइट से लेंगे, जो नाम मैंने आपको बताया, तो आपको थोड़ा सा कॉस्टली पड़ेगा अगर आप किसी एजेंट की हेल्प लेंगे, क्योंकि एजेंट बल्क में परचेस करते हैं उनको सस्ता पड़ता है। तो मैं भी यही रिकमेंड करता हूं कि आप उन्हीं से परचेज करें। आप हमसे परचेज करना चाहते हैं तो हम, हम हमसे भी आप परचेज कर सकते हैं, नीचे आपको डिटेल्स मिल जाएंगी और इसमें कोई गलत बात नहीं है, आपको सस्ता ही मिलेगा। जो आप ऑनलाइन परचेज करेंगे उसे सस्ता ही मिलेगा, वो आप एक बार चेक कर लीजिएगा। रेट्स मैंने नीचे दिए हुए हैं, कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी दी हुई है, वहां से आप चेक कर सकते हैं। फीस की टेंशन नहीं है आपको। प्रोसेस समझिए अब किस तरीके से प्रोसेस होता है। आप डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करते हैं, डॉक्यूमेंट जो सर्टिफाइंग अथॉरिटी के पास जाता है, जो मैंने आपको सर्टिफाइंग अथॉरिटीज जो सात आठ नाम बताए थे, वो आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करते हैं, आपकी एप्लीकेशन फाइल होती है। उसके बाद आपके पास एक वीडियो वेरिफिकेशन का लिंक आता है। जी हाँ, ऐसा नहीं है मैंने अमेजॉन से बाय किया मेरा DSC आ गया, आपको एक वीडियो वेरिफिकेशन करनी होती है। वीडियो वेरिफिकेशन करने के बाद में जो है आपका DSC बनता है। उसके बाद वो आपको कुरियर की हेल्प से या कुरियर से जो है आपको डिलीवर किया जाता है, या फिर आपके पास टोकन है तो आपको आईडी पासवर्ड दे देते हैं, आप जो अपने सिस्टम के अंदर डाल के उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। सो इसका पूरा एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है DSC बनाने का।
और खाली ये टोकन का मतलब DSC नहीं होता, ये तो एक तरीके से यूएसबी ड्राइव है। मेरे पास काफ़ी क्वेरीज आ रही थी, काफ़ी कंफ्यूजन आ रही थी DSC से रिलेटेड, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। So this is only storage device, जैसा एक आपका नॉर्मल पेन ड्राइव होती है वो है, इसके अंदर जब तक वो certificate इंस्टॉल नहीं होगा तब तक ये DSC नहीं बनेगा, ठीक है। तो हम इसको DSC बोलते हैं, बट एक्चुअल में this is not a DSC, this is a token which have the DSC. इसके अंदर सॉफ्ट कॉपी में इंस्टॉल्ड है DSC, इसको आप किसी भी सिस्टम में लगाएंगे तो आप इलेक्ट्रॉनिकली कोई भी फॉर्म साइन कर पाएंगे। तो वो होता है एक्चुअल में हमारा DSC. So guys hope so DSC आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको DSC की कोई रिक्वायरमेंट है, आपको DSC चाहिए, तो मैंने आपको बताया ऑनलाइन तो मत जाना, बाकी ऑनलाइन चेक कर लेना, ऑनलाइन हमेशा अवेलेबल, सारे रेट्स अवेलेबल है। हमारे रेट्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। हम जो है ऑथराइज, और एक क्वेश्चन और आता है उसको भी ले लेते हैं, कौन सी कंपनी का DSC बेटर है। आप एक बात बताओ, एक फॉर्म पे आप साइन कर रहे हैं, आपने उसको ऑथराइज किया, अब वो DSC आपको किसने बना के दिया, क्या उससे कुछ फर्क पड़ेगा? आपका काम सॉल्व हो रहा है, आपका पर्पस सॉल्व हो रहा है। नो, क्या वो कैपिकॉम का है, क्या emudhra का है या पेंटासाइन का है, इससे कोई फर्क पड़ेगा? कुछ फर्क नहीं पड़ता। और कितनी क्लासेस होती हैं, क्लासेस में भी कभी एक बार कंफ्यूजन आ जाती है, class two, class three, class one. देखिए क्लास वन जो थी वो बहुत पहले ख़त्म हो चुकी है, क्लास नंबर टू जो है वो भी लास्ट ईयर ख़त्म हो चुकी है। फर्स्ट जनवरी 2021 से ओनली आज की डेट में क्लास थ्री के DSC ही बनते हैं। और क्लास थ्री में बस दो क्लास अब बची हुई है, एक नॉर्मल DSC होता है जो कि आपकी नॉर्मल जो I T R, G S T, T D S, trademark filing के काम आता है। दूसरा हमारा इंक्रिप्टेड वाला होता है जो कि D G F T, import export और जो ई बिडिंग, ई प्रोक्योरमेंट होती है वहां पर उसका काम होता है। सो, इस तरीके से क्लासिफिकेशन होती है DSC की। कोई भी आपकी फर्दर क्वेरी अभी भी रह जाती है DSC से रिलेटेड या DSC टोकन से रिलेटेड, सो आप हमको नीचे जो मैंने अपनी मेल आईडी दी हुई है, कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, वहाँ पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much guys, have a great time. कोई क्वेरी रहती है नीचे कमेंट सेक्शन में भी आप डाल सकते हो, वहाँ पे भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। होप सो आपकी DSC से रिलेटेड सारी क्वेरीज सॉल्व हो गई होंगी। अब प्लीज़ कॉल करके मुझे ये मत बोलना अमेजोन पे दो सौ रुपये का मिल रहा है, दो सौ रुपये का वो DSC नहीं होता, वो एक टोकन होता है खाली दो सौ रुपये का। So guys hope so you find the video informative. Thank you so much for joining today session. Have a great time. हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए।